प्रेंट्स एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके YouTube चैनल टे कानल में तो फ्रेंट्स जैसा कि आप जांते होंगे आपके YouTube चैनल टे कानल पे और आज के वीडियो में हम लोग सिखेंगे और भी फोटो को अगर आप SD में करना चाहते हैं और 100% फिरी में तो ये वीडियो जो है बहुत ही informative होने वाला है मैं तो ऐसे ही यूज करता हूं फ्रेंट्स मैं जो है किसी low quality में भी अगर thumbnail मेरा बन जाता है तो मैं इस application का बताऊंगा कि आप किसी भी image को जो की धुन्दला धुन्दला सा दिखाई दे रहा है clarity नहीं है HD नहीं है उसको एकदम से फिरी में HD quality में confirm करके अभी आपको दिखाऊंगा live तो वीडियो में बने रही है वीडियो शुरू करने से पहले छोटा सा एक request करेंगे वीडियो अचलेगा तो like करेंजेगा क्योंकि और भी बहुत सारे important वीडियो आने वाला है इस channel पे मैं और भी कई वीडियो ऐसे बनाने वाला हूँ जिस पे आपको जखकास tips मिलेगा YouTube channel create करने का और grow करने का तो friends चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आपको एक application की ज़रूत होगी उस application को मैं install करने के लिए आपको बताऊंगा उसका link भी मैं description में दे दूँगा तो friends जैसा कि अब यह देख पाड़ होएंगे एक जो है यहाँ पे मैंने screenshot एक thumbnail का लेके रखा था यह कितना धुंदला धुंदला सा दिखाई दे रहा है एकदम बिल्कुल किये यटी नहीं एकदम डूले लिस्ट है फोटो किसी भी text को आप अच्छे से यहाँ पर नहीं प यह एक जो है 100% free application है हाला कि इस पे premium version भी है लेकिन मैं आपको पैसे लगानी के सला नहीं दूँगा आपको premium version यूज नहीं करना है बिल्कुल free वाले version को यूज करना है और एक advertise उसके बदले में देखना है friends कुछ न कुछ अगर इस app से लेंगे तो आपको भी कुछ न कुछ देना ही होगा और आपको देना क्या है एक छोटा सा 8 देखना है अगर आप पैसा नहीं लगाना चाते हैं फिरी में कम करना चाते हैं छोटा सा एक advertise देखना है उसके बदले में यहाँ से sd photo download कर लेना है सा ओपर की ओड़ जाते हैं यहाँ पर आप देख पा रहेंगे moment का जो है यहाँ पर option है moment के option पर आपको किलिक करना है moment के option पर किलिक करने के बाद आपको recent में आना है recent में आने के बाद यहाँ पर सारा वो photo यहाँ पर आपको आ जाएगा जो आपने अभी अभी तुरत जो ह था थमनेल का देख पा रहे हैंगे यहां पर मैं ठीक लगा रहा हूं इसको मैं सलेक्ट कर लेता हूं इसको सलेक्ट करने के बाद देख पा रहे हूंगे यह स्क्रीन पर आ गया है अब आपको नीचे में इनहेंसर SD का एक बटन है यहाँ पर मैं ठीक लगा रहा हूँ आप देख पा रहे होंगे SD Inhancer का बटन है इस पर सिर्फ आपको क्लिक कर देना है इस पर सिर्फ क्लिक करना है आपको और उसके बाद आपको देखना है इस application का जादू चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद यह process हो रहा है थोरा सा time लगेगा जितना speed में यह work करेगा यह आपके network पे निरबड है थोरा सा wait कर लेते हैं यह process हो रहा है एकदम जखकास से जादू करके यह app जो है friends देदेगा कमाल का application है मैं अपने सारे thumbnail को जो यूज करता हूँ मैं वीडियो के उपर मैं इसी application से करता हूँ आप देख पाड़ेंगे friends कि कितना credit के साथ यह photo को जो है एकदम पूरा से जखकास कर दिया है यहाँ पे इस icon पे click करके आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको पहले वाला photo कैसा था और अभी जो आपने edit किया है इस video पे वो photo कैसा इस पे click करते हैं तो यह देख पा रहे होंगे इस icon पे click करते हैं friends देख पा रहे होंगे यह original photo है जो मैंने upload किया था यह कितना blood है आप देख पा रहेंगे लड़का का face दिखाई ने पार रहा है पूरा blood है फोटो धुदला टाप का दिखाई दे रहा है और जैसे ही मैंने इस app से यहाँ पे किया है तो आप देख पा रहेंगे मैं थुरा सा zoom करके दिखादू देख पा रहेंगे फोटो कितना clear हो गया है कितना अच्छा चहरा साफ हो गया है सब कुछ clear clear दिखाई दे रहा है और यहाँ पे click करेंगे देखिए यह original फोटो है कितना दुंदला दिखाई दे रहा है जैसे ही मैं आप छोड़ देता हूँ अबर्टाइज का देख लीजिए दूसरा आपको अगर एड नहीं देखना है तो उसके लिए पैसे इन्वेस्ट कीजिए पैसे इन्वेस्ट करना नहीं है simply इस पर एड पर click कर देना है यह एड जो है यह पूरा चलेगा यह 29 मिनट, 29 सकेंड, 30 सकेंड, 15 सकेंड का एड बर्टाइज होता है आपको कोई साभी यहां पर मिल जाएगा तो अभी यह 30 सकेंड का एड बर्टाइज चल दा है इसको चलने देते हैं चलने के बाद यह ओटोमेटिक क्लोज हो जाएगा और आपका फोटो भी जो है वो ओटोमेटिक गैलेरी में सेब हो जाएगा उसके बाद आप किहां इसे इस फोटो को कहीं भी यूज कर सकते हैं अपने वीडियो के थमनेल में यूज कर सकते हैं आप अपने परिवार के फोटो को जो है HD में बना के प्रिण आउट करवा के फ्रेमिंग करवा सकते हैं यह देखिए रिवार्ड जनरेटेट हो गया है इसको कलिक करते हैं और यह देखिए सेब्ट इन गेलेरी यह फोटो एकदम हन्डिट परसें सुरक्षित गेलेरी में सेब हो गया है मैं आपको अगर दिखाना देखना चाहेंगे आप तो मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ यह पिक्चर में यह फोटो आ गिया है देख पा रहेंगे यह वही फोटो है बिलकुल कितना HD quality में यह फोटो को बना दिया गया है और भी कई जो है यहाँ पे इस एप का आप काम किसी और फोटो के भी अगर आपका कोई एजुकेशन सम्मंदीत फोटो है कोई सार्टिपिकेट बगएड़ा है धुझला है उसको भी आप इससे जो है HD quality में convert कर सकते हैं तो friends कैसा लगा यह वीडियो आप लोगो को में जाके जरूर बताएं बहुत ही अच्छा